गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे some method के बारे में। बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट होने वाला है और मैं बताऊंगा गाइस some method क्या होता है। गाइस some method मान लो आपने एक array क्रिएट कर दिया, अब आप जानना चाहते हैं कि array के अंदर आपके जितने भी एलिमेंट्स हैं उसके अंदर आप जो भी वैल्यू लिखते हैं some method के अंदर, तो उस वो चेक करता है कि क्या आ, इस वैल्यू से array के अंदर कौन सी वैल्यू बड़ी है, कौन सी वैल्यू इसके इक्वल है, कौन सी इससे छोटी है। ये रिटर्न करता है गाइस इससे ट्रू या फॉल्स, और कुछ नहीं रिटर्न करता गाइस, ये ओनली ट्रू या फिर फॉल्स ही रिटर्न करेगा, ठीक है। तो इसका हम एग्जांपल देख लेते हैं। सबसे पहले एक्सक्लेमेशन मार्क लगाऊंगा गाइस, मैं यहाँ पे आऊँगा सबसे पहले और एक करूँगा क्या, मैं एक पैराग्राफ लूँगा, लेकिन उससे पहले एक बटन लूँगा, ठीक है। क्लिक मी नाम से, क्लिक मी नाम से मैं एक बटन लिया और इसके अंदर मैं चलता हूँ सबसे पहले पैराग्राफ और आईडी मैं ले लेता हूँ I D one, I D one लेना है, सॉरी, ठीक है। अब Java Script का यूज़ करते हैं। देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पे चलता हूँ, स्क्रिप्ट लगा लेता हूँ, ठीक है गाइज। अब देखिए मैं करता क्या हूँ, एक array क्रिएट करता हूँ const नम इक्वल टू और एक array क्रिएट करता हूँ, इसके अंदर मैं कुछ वैल्यू पास कर देता हूँ ten and thirty and fifty and eighteen and twenty three. चलो मैंने ये इसके अंदर कुछ वैल्यूज पास कर दी हैं, ठीक है। अगर मैं क्या करूँ, यहाँ पे डॉक्यूमेंट डॉट राइट करूँ, सिंपल डॉक्यूमेंट डॉट राइट करूँगा इस मैं नम को, तो गाइस जैसे मैं इस नम को करूँगा डॉक्यूमेंट डॉट राइट और ब्राउजर के अंदर चलूँगा, रिफ्रेश करूँगा तो मुझे क्लिक मी और मुझे array मिल रहा है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले इस बटन को रिक्वायर करते हैं, तो const, ठीक है, B T N equal to document dot query selector, ये गाइस आपको पता है क्लिक कोई भी करता है तो क्या हो, एक फेटर और function चलना चाहिए, इसके अंदर क्या होना चाहिए देखिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप क्या करो, इस आईडी को टारगेट करो, तो डॉक्यूमेंट और गेट एलिमेंट बाय आईडी और इसके अंदर चल के क्या करो, जो आपका आईडी वन है इसको टारगेट कर लिया मैंने, चलो, और इसको मैं एक वेरिएबल के अंदर स्टोर कर देता हूँ इस आईडी को, ठीक है। तो const रेस इक्वल टू मतलब रिजल्ट वगैरह करके मैंने इसको क्रिएट कर दिया, ठीक है। चलो गाइस ये कंप्लीट हो चुका। अब मैं करूँगा क्या, यहाँ पे आके res dot inner H T M L equal to और इसके अंदर जाके मैं क्या करता हूँ, देखिए अगर जो मेरा array का जो वेरिएबल है नम डॉट, इस पे जाके मैं सम का यूज़ करूँगा गाइज, वन सेकेंड, सम का मैं यूज़ करूँ और इसके अंदर गाइज मैं एक function चला दूंगा सिंपल, जिसका नाम होगा my F U N C T I one function perfectly. अब मैं क्यों चला रहा हूँ देखिए आपको बताता हूँ। यहाँ पे आता हूँ सबसे पहले और function को डिफाइन करता हूँ। यहाँ पे इसको function को मैंने कॉल किया और इसको मैं डिफाइन कर देता हूँ my F U N C C T I R function, ठीक है। इसके अंदर मैं एक टास्क देता हूँ, ठीक है। अब वो रिटर्न क्या करेगा, रिटर्न करेगा गाइज वो यहाँ पे आके टास्क, ठीक है। चलो मैं वैल्यू चेक कर रहा हूँ क्या ग्रेटर देन इक्वल टू, मैं इसके अंदर क्या वैल्यू रखूँ गाइज, मैं यहाँ पे रखता हूँ फोर्टीन, ठीक है, फोर्टीन में वैल्यू रखता हूँ। इसका मतलब क्या हुआ, देखिए गाइज, इसका मतलब मैं बताता हूँ क्या होगा। इसका मतलब आएगा इसका रिजल्ट आएगा ट्रू। क्यों आएगा, देखिए जो मेरा टास्क है, मतलब इस सम के अंदर ये जो मतलब ये ये मेरा एरे है, इसके अंदर क्या 14 से कोई वैल्यू बड़ी है इसके अंदर? ऑब्वियसली 15 रही एंड 18 है एंड 23 है, इक्वल तो नहीं है, लेकिन एक कंडीशन यहाँ पे ट्रू हो रही है, कोई वैल्यू इससे बड़ी तो है, लेकिन बड़ी है मतलब कंडीशन ट्रू है, ठीक है। इक्वल लगाते तो मतलब इक्वल का होता वो कंडीशन फॉल्स होती, लेकिन अभी मतलब क्या है, task greater than equal to fourteen, alright, तो मतलब कंडीशन ट्रू हो रही है। अब गाइस जैसे मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ यहाँ पे आके, so three two one, all right all right, वो आ नहीं रहा है, शायद मैंने यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम कर दी है। क्या प्रॉब्लम कर दी है गाइज मैंने यहाँ पे आके, मैं आपको बताता हूँ मैंने यहाँ पे क्या प्रॉब्लम कर दी है guys. All right all right guys, पता है मैंने एरर क्या कर दी, मैं एक काम करता हूँ इस चीज़ को हटाता हूँ एक बार। अब देखिए सबसे पहले मैं बटन को रिक्वायर करता हूँ, मैंने इसको डिफाइन कर दिया, ठीक है, function को मैंने डिफाइन किया। चलो आप लोगों को लिख देता हूँ यार, function डेफिनेशन, ठीक है। चलो इसको मैंने function को यहाँ पे प्रॉपरली डिफाइन कर दिया और यहाँ पे आके मैं सबसे पहले टारगेट करता हूँ बटन को, तो const B T N equal to document dot query selector, और इसके अंदर जाना है गाइस, मुझे बटन को परफेक्टली कंप्लीट करना है। चलो अब देखिए इस पर मैंने ऐड इवेंट लिसन तो चलाया नहीं था उस टाइम, तो अभी मैं चला रहा हूँ ऐड इवेंट लिसन। कोई भी करे तो इस पर क्लिक होना चाहिए सिंपली, ठीक है, सी एल आई सी के क्लिक होना चाहिए और राइट, और यहाँ पे मैं फेट arrow function कर दूंगा गाइज परफेक्टली। चलो गाइज सही है। अब मुझे यहाँ पे करना क्या है, सबसे पहले इसको मैंने कम्प्लीटली कर लिया। अब देखिए मुझे क्या करना है, अब एक काम करना है, इस आईडी को मुझे टारगेट करना है। तो सबसे पहले const result R E S U T result equal to document dot get element by I D, all right, और I D one यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। चलो अगर जो मेरा रिजल्ट होगा, one second, R E S U result होगा dot inner H T M L equal to जो आपका नम है डॉट, और इस पे आके आपको some method का यूज़ करना। इसके अंदर मैं क्या करूँगा, ये जो function है आ, ये मैं यहाँ पे चला दूंगा, बस इतना ही करना है, इससे ज़्यादा आपको कुछ करना ही नहीं है। अब मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, कोई एरर नहीं है। अब जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा मुझे ट्रू मिलेगा। ऑलराइट गाइस आप देख सकते हैं मुझे ट्रू मिल रहा है। अगर मैं एक काम करूँ यार, एक कंडीशन हटा हटा दूँ, ओनली मैं चेक करूँ क्या इसके इक्वल है या नहीं है, तो गाइज आपको यहाँ पे फॉल्स मिलेगा। ऑल राइट ऑल राइट, वो equal task one second. All right guys इसके अंदर अब गाइज मैं यहाँ पे दे, देखिए सिंपल करता हूँ, मान लो आ, टू, ठीक है। तो अभी गाइज आपको ट्रू मिलेगा क्योंकि वो उसके अंदर इम्प्ली एरे के अंदर कुछ ना कुछ एलिमेंट्स हैं, ठीक है। तो वो आपको वहाँ पे क्या प्रिंट करेगा, टू प्रिंट कर रहा है। तो गाइज ये आपका था some method, और आई होप गाइज आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा, सारा टॉपिक आपको क्लियर हो गया होगा इसके अंदर। तो गाइज आज इस वीडियो के लिए इतना ही, thank you so much, take care, bye bye.